दोस्तो यह दुनिया जितनी खूब सुरत है उतनी रोचक भी है कुछ ऐसे फैक्ट्स हैं जिन पर भरुशा करना मुश्किल है प्रण तु वह एकदम सकते हैं दोस्तो मैं आज आपको ऐसे मजदार तक से बताऊंगा जो कि आपको गुदगुदाएंगे पर साथी साथ आपका ग्यान भी बढ़ाएंगे पूर्वे एशियाई देश जैसे चाइना में आठ नंबर को भागेशारी नंबर माना जाता है आठ नंबर को सम्रदी का प्रतीक माना जाता है परन्तु नंबर चार को बुरे शगुन के रूपे चाना जाता है नंबर चार को कई एशियाई भाषाओं में मोत के शब्द की तर रूप्योग किया जाता है दोस्तो हम हंड्रेड को सो के रूपे जानते हैं रंग्तू अनस्प्लेश वर्ड सो ओल्ड नौर से शब्द हुड्रेस से लिया गया है जिसका वास्ता में मतलब 120 है नाकी 100 तोता एक पक्षी होता है जिसका वैज्ञानिक नाम सीटा क्यूला केमेरी है तोता बहुत ही सुदर पक्षी होता है और मनुश्यों की बोली की नकल बखु भी कर लेता है भारत पे तोते को पोपट कहते हैं अधिकाज तोते 50 शब्दों के आस्पा याद रख सकते हैं पर अफ्रिकी ग्रेत होते सैंक्डों शब्दों को याद कर लेते हैं टैनिसी के एक चडिया घर में एक शांदर अफ्रिकी रोता आइंस्टीन लगपर 200 शब्द बोल सकता है दोस्तों रेवन कोई की तरह होते हैं यह काफियत तक एक जैसे लगते हैं रेवन पक्षी के एक खासित होती है कि रेवन को कैद प्यर रख कर काफी शब्स सिखाए जा सकते हैं रेवन मानों की भाषा की नकल करने में तोते से भी बेतर होते हैं रेवन कार के इंजन, फ्लेश की आवाज की नकल भी रिकल भी कर लेते हैं जहां हीरो की बारिश होती है शनी पर वरस्पतिक रह ऐसे दो ग्रह है जहांके वातारण में भारी मात्रा में कार्बन मुझूद है मुझूद में बदलाव की कारण कारण पर विजली ग्रिती है तो वह हाड ओकर ग्रिफाइड बन जाता है और नीचे ग्रिणने रखता है जहां एट्मस्परिक परेशन उससे तब तक हाड बनाता जाता है जब तक कि वह दाइमंड न बन जाए इस तरह वह हीरो की बारिश हो चार सोगे मिट और चंडरमा प्रथ्वी का उपक रहा है जेब हम प्रथ्वी से चंदर्मा को रात में देखते है तो वह कफी कुई दिखाई देता है इस तर्भाई दिखाई दिखाई दिए तर दोस्तों कि आपको पता है कि चंदर्मा लगातार हर साल प्रती से करीब 3.8 cm मतब 1.5 इंच दूर जा रहा है और यह प्रक्रिणिया करीब 4.5 बीलेर येर से हो रही है श्रिम्प एक छोटी सेलफिश होती है लंबी पूच पह बहुत सारे पैरोगाने श्रिम्प एक पसंदीदा सीफूड है और लोग इसे पटे चाव सेखाते हैं पर क्या आपको पता है कि श्रिम्प का जो दिल होता है इसके दिमाग पे होता है जैसा कि सबको पता है औरतों को सजना से वणना बहुत अच्छा लगता है चैरे को सुंदर दिखाने के लिए लड़कियां वे महिलाएं काफी कॉस्मेटिक आटम यूज़ करती है फोटो को सजाने के लिए लिपिस्टी यूज़ करती है एक महिला अपने जीवन काल में चार से नो पौंड लिपिस्टी यूज़ करती है और कई दो से तीन किलो लिपिस्टिक खा जाती है महिलाएं अपने जिंदगी का एक साल सिर्फ यह सोच के निकाल देती है कि उसे कौन से कबड़े पहनने है अपने लुप को लेकर भी वह दिन में कम से कम नो बार सोचती है और पुरुष अपने जिंदगी के छे महिन तों शेविंग करने भी गुजार देते हैं दुनिया में कई राजा हुए हैं और उनके शोग भी बड़े अजीब होते थे महराजा महावत रसूल खान जूनागडगी राजा अपने अनो के शोग के लिए प्रसित थे उनको कुट्टे पालने का शोग था उनके पास करीब 800 कुट्टे थी हर कुट्टे की सेवा के लिए एक नोकर होता था कुट्टे का इलाज भी ब्रिटिस स्रजल से होता था पालतु कुत्य की शादी भी करये जाती थी पर एक कुत्य की शादी अखर्च आज के इसाब से करील 2.25 लाग होता था शादी की दिन राज्ये में छुट्टी होती थी वा राजय जी किसी कुत्य के मरने पर एक दिन का राश्टी शोगोशित किया जाता था प्रिटिश अभीनेता सर बेन किंग्सले जोने गांधी मूवी में महात्मा गांधी का किरदार निवाया था उनका असली नाम कृष्टना पंडित भांजी है और वे मूल रूप से भारती है भारत में गंगा नदी को माता की तरह पूझा जाता है संपूर पापो का नाश करने वाली है माग गंगा पर आपको पता है कि भारत के जाड़कर बिहार वे उत्त्रप्रदेश में बैने वाली एक नदी है जिसका नाम कर्म नाशा नदी है इसे शापित वे अपवित्र नदी माना जाता है ऐसा कहा जाता है कि इस ददी के पानी को छूने पर आपके सारे काम बिगर जाते हैं वे अच्छे कर्मे मिट्टे मिल जाते हैं कर्म नाशा का अर्थ ही काम का नाश होना है यह तो सभी लोग जानते हैं कि ताश के पत्तों में चार राजा होते हैं लेकिन एक बात जो कमी लोगों को पता होती है वो यह है कि इन में से तीन राजाओं के तो मुझे होती है लेकिन एक की नहीं होती वो राजा होता है Kings of Hurd शुवो में इस राजा के यह मुझे होती थी लेकिन एक बार जिब कार्ट्स को रिडिजैन किया जा रहा था तब डिजैनर उसकी मुझे बनाना भूल गया तब से Kings of Hurd बिना मुझे वाला राजा हो गया नीदर लेंड यह बहुत ही खुप्श्रत देश है इसके हेगा शहर को International City of Peace and Justice की रूट में जाना जाता है यहांकि सरकार लोगों की सुख सुदाओं का विशेद ध्यान रखती है हेगा शहर में एक ब्रिज का निर्वान सिर्फ इसलिए किया गया ताकि गिलेरियां बिना किसी खत्रे के हाईवे पार कर सके है ना अमेजिंग क्रोध या गुस्सा सभी इंसानों को आता है गुस्सा आने पर हमारा शरी कापन लगता है वे मूलाल हो जाता है पर आपको यह जानकर हरानी होगी कि हमारे शरी का एक अंग क्रोध आने पर गर्म हो जाता है गुस्सा आने पर हमारी नाग गरम हो जाती है अगली बार आपको जब भी गुस्सा आए तो अपनी नाग को चुकर देखना दोस्तों अगर आपको मेरे फैक्स पसंद आये हो तो मेरे चैनल को सब्स्राइब करें लाइक करें, शेयर करें और कमेंट वो उसमें कमेंट जरूरा